नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। बिहार की राजनीति को राष्ट्रीय जनता दल ने बढ़ती ठंड के बीच गरमा दिया है। गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सत्तारूढ़ जदयू को अपने साथ आने का ऑफर दिया है। यह ऑफर लालू प्रसाद यादव के खास और आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने दिया है। ऐसे में माहौल में गर्मी देखी जा रही है। मुद्दों आधारित यह समर्थन भी बीजेपी के कान खड़े करने के लिए काफी है। पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जगदानंद सिंह ने कहा कि भाजपा के आगे नीतीश कुमार झुके नहीं। विशेष राज्य के दर्जा और जातीय जनगणना के मुद्दे पर नीतीश सरकार पर किसी तरह का राजनीतिक असर पड़ता है तो महागठबंधन नीतीश कुमार का साथ देने के लिए खड़ा है। जगदानंद सिंह के इस बयान का मतलब साफ है कि बीजेपी अगर नीतीश सरकार गिराने की कोशिश करती है तो RJD नीतीश कुमार को एक बार फिर समर्थन देने के लिए तैयार है। वहीं राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने भी साफ तौर पर कहा कि बिहार के विकास के मुद्दे पर नीतीश कुमार को महागठबंधन के साथ आना चाहिए। भाजपा की नीति की वजह से बिहार का विकास बाधित हो रहा है। वो भाजपा के साथ असहज महसूस कर रहे हैं। भाजपा एनडीए में बड़ी पार्टी है और इन दो मुद्दों, विशेष राज्य का दर्जा तथा जातीय जनगणना पर नीतीश कुमार को सहयोग नहीं कर रही है। खरमास के बाद बिहार में खेला होगा। वहीं आरजेडी प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने भी कहा कि जाति जनगणना और बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए बिना बिहार की जनता का भला नहीं हो सकता। बिहार का विकास भाजपा बाधित कर रही है, इसलिए नीतीश कुमार को भाजपा के साथ पुनर्विचार करने की जरूरत है। वहीं आरजेडी के इस ऑफर पर जदयू ने तो अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, लेकिन भाजपा ने जरूर पलटवार किया है। पार्टी प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि आरजेडी को विश्वास हो गया है कि वह अपने बलबूते सरकार नहीं बना सकती। विधानसभा चुनाव में ताकत लगाकर देख लिया है पर सफल नहीं हुए। नीतीश कुमार अब आरजेडी के साथ जाने वाले नहीं हैं। काठ की हांडी दोबारा नहीं चढ़ती। जिस तरह से नीतीश कुमार को आरजेडी ने अपमानित किया है, वे उनके साथ कभी नहीं जाएंगे। उन्होंने कहा, आज़ादी के बाद आज तक केंद्र की नरेंद्र मोदी की सरकार ने बिहार में जितना विकास किया उतना किसी सरकार ने नहीं किया। एक लाख पच्चीस हजार करोड़ का पैकेज दिया गया। यूपीए गवर्नमेंट की बकाया राशि भी दी गई। बिहार के पिछड़ेपन को दूर करने के लिए नरेंद्र मोदी लगातार राशि दे रहे हैं। सड़कों का निर्माण देख लीजिए। तेजस्वी यादव सपना देखना बंद करें। उनके मामा ने भी कह दिया है कि तेजस्वी कभी मुख्यमंत्री नहीं बन सकते। राजद सुप्रीमो लालू यादव के सबसे करीबी और राजद के प्रदेश अध्यक्ष के ऑफर वाले बयान ने बिहार की राजनीति में गर्माहट जरूर ला दी है, लेकिन अभी के यह हालात में कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी कि बिहार में कोई बड़ा राजनीतिक उलटफेर हो सकता है।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।